पाठ दस, आपदा प्रबंधन। क्या बिजली गिरने से होने वाली जनहानि को टाला जा सकता है? उत्तर, बिजली गिरने से होने वाली जनहानि के बारे में लोगों को पहले से केवल सावधान किया जा सकता है, परंतु यह तो अचानक होने वाली प्राकृतिक आपदा है, इसलिए इस पर हमारा कोई ज़ोर नहीं चलता, इसे टालना संभव नहीं है। वर्षा ऋतु में खेत की मेड़ बहने से बचाने के लिए क्या करना चाहिए? उत्तर, खेतों के चारों ओर बनी मेड़ों द्वारा खेत में पानी रोका जाता है। यदि अधिक पानी खेत में जमा हो जाए तो फ़सल को हानि पहुँचती है। साथ साथ पानी के दाब में मेड़ टूट जाती है। इससे बचाव के लिए मेड़ों में स्थान स्थान पर छोटे छोटे छिद्र बना देना चाहिए, जिससे पानी एक साथ जमा न हो और मेड़ बह जाने से बची रहे। प्रश्न, पानी की कमी क्यों होती है? उत्तर, कम वर्षा होने, वर्षा के पानी का संचय न करने, पानी के अनियंत्रित उपयोग तथा उपयोग में लाए पानी का अन्य कार्यों के लिए उपयोग न करने पर पानी की कमी होती है। प्रश्न, भूकंप का क्या अर्थ है? उत्तर, भूकवच में अचानक उत्पन्न होने वाले हिलाव डुलाव को भूकंप कहते हैं। भूकंप की परिस्थिति में भूगर्भ में उत्पन्न हलचल द्वारा ज़मीन थरथराती है और उसमें दरारें पड़ जाती है। प्रश्न, भूकंप और ज्वालामुखी का विस्फोट समुद्र के तल में हो तो क्या होगा? उत्तर, ज़मीन की तरह सागर के तल में भी भूकंप और ज्वालामुखी होते हैं। महासागर के तल में भूकंप आने पर उत्सर्जित ऊर्जा पानी को ऊपर की दिशा में ढकेलती है। परिणाम स्वरूप विशेष प्रकार की लहरें महासागर में निर्मित होती हैं। ये लहरें उद्गम स्थल पर अधिक ऊँची नहीं होती, परंतु बहुत अधिक वेग से दूर तक फैलती जाती है। इन लहरों का वेग 800 से 900 किलोमीटर प्रति घंटा होता है। वे तटों की ओर पहुँचती है, तब उनका वेग पहले की अपेक्षा कम होता है, परंतु उनकी ऊंचाई लगभग 100 मीटर तक बढ़ती जाती है। महासागर के तल में होने वाले भूकंप और ज्वालामुखी के कारण निर्मित होने वाली लहरों को सुनामी कहते हैं।
सुनामी के हानिकारक प्रभाव। इमारतों, निर्माणाधीन भवनों का विध्वंस होना, बड़े पैमाने पर जनहानि और वित्तीय हानि होती है। तट के पास की नौकाओं और जहाज़ों की हानि होती है। वृक्ष जड़ सहित उखड़ जाते हैं। बड़े पैमाने पर भूस्खलन होता है। किनारों की मूलभूत ज़मीन बदलकर दलदली प्रदेश का निर्माण होता है। यातायात की दृष्टि से रुकावटें पैदा होती है। समुद्र संबंधी व्यवसाय, उद्योग धंधों पर विपरीत प्रभाव होने से जनजीवन अस्त व्यस्त हो जाता है। बंदरगाह का भारी नुकसान होता है। हम में असंगत कौन है? प्रश्न, अकाल, भूकंप, बादल फटना, रेल दुर्घटना। उत्तर है रेल दुर्घटना। अन्य तीनों प्राकृतिक आपदाओं के नाम हैं। प्रश्न, सूखा, अतिवृष्टि, तूफान, सुनामी। उत्तर है सूखा। अन्य तीनों में पानी का समावेश है। प्रश्न, लावा, गर्म कीचड़, राख, टिड्डी दल का हमला। उत्तर है टिड्डी दल का आक्रमण। अन्य तीनों ज्वालामुखी के आवेग से प्राप्त पदार्थों के नाम है। प्रश्न, फसलें बह जाना, फसलों पर कीड़े लगना, ज्वालामुखी, फसल झुलसना। उत्तर है ज्वालामुखी। अन्य तीनों फसलों से संबंधित हानियां हैं। सत्य है या असत्य, कारण सहित बताओ। प्रश्न, तूफान आने की जानकारी गुप्त रखी जानी चाहिए। यह विधान असत्य है। तूफान आने की जानकारी सब लोगों को देने से वे अपना अपना बचाव करेंगे। प्रश्न, आकाश में बिजली चमकते समय तैरना नहीं चाहिए। यह विधान सत्य है क्योंकि आकाशीय बिजली कभी-कभी पानी में भी गिरती है, इससे तैराक की मृत्यु हो सकती है। प्रश्न, ज्वालामुखी के फटने को टाला जा सकता है? यह विधान असत्य है। ज्वालामुखी का आवेग एक प्राकृतिक आपदा है। इसके विस्फोट की पूर्व जानकारी किसी को नहीं होती।
प्रश्न, अतिवृष्टि के कारण अकाल पड़ता है। यह विधान सत्य है। इससे फ़सलें नष्ट हो जाती हैं, वृक्षों में लगे फल झड़ जाते हैं, लोगों को खाद्यान्न नहीं मिलते। प्रश्न, बादल फटने का क्या अर्थ है? कभी कभी बरसात वाले बादलों से आने वाला पानी बारिश के रूप में ज़मीन पर न गिरकर ज़मीन के गर्म तापमान के कारण पुनः वाष्प बनकर बादलों में ही समाविष्ट हो जाता है। परिणाम स्वरूप बादलों में वाष्प की मात्रा अधिक हो जाती है और शीघ्र संघनन क्रिया द्वारा अचानक किसी विशेष और छोटे भूभाग पर लगभग 100 मिलीमीटर प्रति घंटा या उससे भी अधिक मात्रा में बारिश होती है। इसे ही बादलों का फटना कहते हैं। प्रश्न, ज्वालामुखी के परिणाम स्पष्ट करो। ज्वालामुखी के आवेग के निम्नलिखित प्रभाव है। नंबर एक, लावारस, वाष्प, गर्म कीचड़, गंधक आदि रासायनिक पदार्थ भूपृष्ठ पर आकर संचित होते हैं। इस कारण पहाड़ व पहाड़ियाँ बनते हैं। नंबर दो, ज्वालामुखी से बाहर आने वाली राख और गैसों के कारण वायुमंडल प्रदूषित होता है। नंबर तीन, ज्वालामुखी के कारण बारिश आने की संभावना होती है। नंबर चार, गर्म गैसों के कारण तापमान बढ़ता है। नंबर पाँच, गर्म कीचड़ में जंगल बस्तियाँ दब जाती है। प्रश्न, महाराष्ट्र में आपदा प्रबंधन के अंतर्गत महाबाढ़, चट्टान खिसकना जैसी आपदाओं के लिए कौन कौन सी उपाय योजनाएँ बनाई गई हैं? प्राकृतिक आपदाओं से होने वाली जन धन की हानि से बचाव के लिए महाराष्ट्र सरकार ने आपदा प्रबंधन विभाग की स्थापना की है। यह विभाग पूर्ण रूप से सरकार के नियंत्रण में है। यह विभाग लोगों को भूकंप, तूफान, तीव्र वर्षा इत्यादि की अग्रिम सूचना प्रदान करता रहता है। प्राकृतिक आपदाओं के समय लोगों के विस्थापन, भोजन, उपचार इत्यादि का प्रबंध भी इसी विभाग द्वारा किया जाता है। आवश्यकता के अनुसार महाराष्ट्र सरकार द्वारा केंद्रीय सरकार से भी आर्थिक सहायता, राहत सामग्री तथा औषधियाँ आदि की मांग भी करती है।